यूथ कंपटीशन टाइम के Online Classes में आपका स्वागत है। जैसा कि हम थियरी ऑफ मशीन सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं और थियरी ऑफ मशीन के अंदर हमारा जो टॉपिक, जो चैप्टर चल रहा है वो है मैकेनिज्म, और आज हम मैकेनिज्म का चौथा लेक्चर लेकर आए हैं। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। हमारा थ्योरी ऑफ मशीन आज लेक्चर नंबर चार होने जा रहा है। टॉपिक हमारा है मैकेनिज्म। जैसा कि आज हम पढ़ेंगे, यहाँ पे लिखा है हमने कि डिफरेंट टाइप ऑफ ज्वाइंट या पेयर। माय डियर, हमने बहुत सारे ज्वाइंट पेयर अभी तक बात कर चुके हैं, लेकिन आज का जो ये क्लासिफिकेशन है ये दूसरे और क्लासिफिके और क्लासिफिकेशन जो हमने पढ़ा है उससे किस तरीके से अलग है, इसके बारे में बात करते हैं। आज हम जो ये ज्वाइंट या पेयर पढ़ने जा रहे हैं माय डियर, ये हमारा लोअर पेयर सिस्टम के लिए हम पढ़ाई करेंगे। हम यहाँ पे जो भी डिस्कशन करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ जो भी हम यहाँ पे आज डिस्कशन करेंगे, आज का डिस्कशन अभी का इस टॉपिक के अंदर इस डिफरेंट टाइप ऑफ ज्वाइंट या पेयर जो लिखा हुआ है, ये डिस्कशन हमारा लोअर पेयर सिस्टम के लिए है। किसके लिए है? Lower lower pair system. Lower pair system में हम आज देखेंगे कि हमारा बाइनरी ज्वाइंट क्या है। बाइनरी ज्वाइंट की जब बात करता है तो लिखा है कि when two links are connected, यहाँ पे टाइपिंग एरर हो गया है, where where two links are connected, और दो लिंक आपस में कनेक्शन बनाएंगे और एक कनेक्शन इस तरीके से बनेगा कि उनके बीच का जो कनेक्शन होगा वो कनेक्शन हमारा लोअर पेयर होगा। क्या होगा? लोअर पेयर होगा। माय डियर, ये जो बाइनरी ज्वाइंट हमारा वर्ड है, क्या है ये जो हमारा बाइनरी ज्वाइंट वर्ड है, बाइनरी ज्वाइंट जो ये वर्ड है, जो ये शब्द लिखा हुआ है, ये बाइनरी ज्वाइंट जब हम बोलेंगे तो ये तभी हम बोलेंगे जब हमारा सिस्टम कैसा हो, जो हमारा कनेक्शन बना हो दो लिंक के बीच में, वो कनेक्शन लोअर पेयर हो। कैसा हो? वो कनेक्शन हमारा लोअर पेयर हो। क्यों? क्योंकि हम जो डिस्कशन कर रहे हैं ये लोअर पेयर सिस्टम के लिए ही कर रहे हैं। यहाँ पे हमारे पास एक लिंक नंबर वन है, एक दूसरा लिंक है जो लिंक नंबर टू यहाँ पे हमने लिख रखा है। ये दोनों के दोनों लिंक आपस में यहाँ टर्निंग पेयर पे जुड़े हुए हैं। किस पे जुड़े हुए हैं? टर्निंग पेयर पे। और ये टर्निंग पेयर सरफेस कांटेक्ट होने की वजह से, एरिया कांटेक्ट होने की वजह से हमारा यहाँ पे लोअर पेयर बना रहा है। This turning this turning pair, क्या? This turning pair this turning pair is a binary joint. क्या है ये? बाइनरी ज्वाइंट है। कैसे है ये? हमारे दो हमारे लिंक है, लिंक नंबर वन और लिंक नंबर टू, ये दोनों के दोनों लिंक हमारे पिन ज्वाइंट या हिंज ज्वाइंट से जुड़े हुए हैं और इस तरीके से जुड़े हैं कि ये सरफेस कांटेक्ट या एरिया कांटेक्ट बना रहे हैं।
हमारे दोनों लिंक, हमारा ये लिंक नंबर वन है, ये लिंक नंबर वन है, ये हमारा लिंक नंबर टू है, ये लिंक नंबर वन है और ये लिंक नंबर टू है। ये लिंक नंबर वन और लिंक नंबर टू आपस में हिंज ज्वाइंट से जुड़े हुए हैं और यहाँ पे ये और यहाँ पे सरफेस कांटेक्ट या एरिया कांटेक्ट बना रहे हैं, एरिया कांटेक्ट। और एरिया कांटेक्ट बनाने की वजह से इनका कनेक्शन, इनका पेयर लोअर पेयर कहा जाएगा। और हम जो डिस्कशन किए हैं बाइनरी ज्वाइंट का, ये binary joint lower pair system के लिए ही किया जाएगा। आगे चलते हैं my dear. हम जब बाइनरी ज्वाइंट का डिस्कशन कर रहे हैं तो हमने एक और एग्जांपल ले रखा है। हमारे पास एक स्लाइडर है, क्या है? स्लाइडर है। हमारे पास एक स्लाइडर है जिसको हमने लिंक नंबर टू दिखा रखा है। हमारा एक फिक्स लिंक है जिसको हम ग्राउंड लिंक बोल रहे हैं, इसको लिंक नंबर वन दिखा रखा है हमने। और यहाँ पे भी सरफेस कांटेक्ट या एरिया कांटेक्ट है। कैसा है? सरफेस कांटेक्ट, सरफेस कांटेक्ट है या एरिया कांटेक्ट है, या क्या है? Area contact. Surface contact या एरिया कांटेक्ट होने की वजह से हमारा लिंक नंबर वन और लिंक नंबर टू यहाँ पे लोअर पेयर बना रहा है। कौन सा पेयर बना रहा है? Lower pair. और साथ ही साथ लिंक नंबर वन और लिंक नंबर टू के बीच में बना हुआ कनेक्शन हमारा यहाँ पे बाइनरी ज्वाइंट कहा जाएगा। This sliding pair, ये स्लाइडर लिंक नंबर स्लाइडर जो लिंक नंबर टू है, ये लिंक नंबर वन के साथ जो स्लाइडिंग पेयर बना रहा है, ये स्लाइडिंग पेयर यहाँ पे बाइनरी ज्वाइंट है और यह बाइनरी ज्वाइंट एक लोअर पेयर है। क्या है ये? हमारा ये बाइनरी ज्वाइंट एक लोअर पेयर है। This connection, this connection का मतलब लिंक नंबर वन और लिंक नंबर टू के बीच का कनेक्शन हमारा लोअर पेयर है। यहाँ पे हमने लिंक नंबर वन और लिंक नंबर टू दिखा रखा है। इस यह link number one link number two के साथ एक टर्निंग पेयर पे जुड़ा हुआ है। किस पे जुड़ा हुआ है? टर्निंग पेयर पे, टर्निंग पेयर पे, टर्निंग पेयर पे। यह हमारा टर्निंग पेयर एरिया कांटेक्ट होने की वजह से या सरफेस कांटेक्ट होने की वजह से हमारा यहाँ पे लोअर पेयर बना रहा है। कैसा कनेक्शन बना रहा है? Lower pair. और my dear, जब दो लिंक आपस में लोअर पेयर से जुड़े हुए हों तो उन दोनों लिंक के कनेक्शन को, उन दोनों लिंक के पेयर को या ज्वाइंट को हम क्या कहेंगे? बाइनरी ज्वाइंट। क्या कहेंगे? Binary joint. लिखा है this turning pair, This turning pair, this turning pair is a binary joint. हमने बोला ना बाइनरी ज्वाइंट, बाइनरी ज्वाइंट जब शब्द यूज करेंगे तो वहां पे जो लिंक के बीच का कनेक्शन है वो लोअर पेयर होना बहुत ही जरूरी है, तभी यह शब्द हम लोग यूज कर पाएंगे। This connection is lower pair, यहाँ पे जो कनेक्शन बना है हमारा ये कनेक्शन लोअर पेयर है। आगे चलते हैं my dear, हमारे पास आ, दो लिंक यहाँ पे है। लिंक नंबर वन जो कि कैम है, लिंक नंबर वन जो कि कैम है, लिंक नंबर टू जो कि यहाँ पे फॉलोअर है। यहाँ पे भी हमारे पास दो लिंक के बीच में कनेक्शन बन रहा है। और हमने इसके पहले क्या कहा, हमने इसके लिए इसके पहले क्या पढ़ा कि जब दो लिंक आपस में कनेक्टेड हो लोअर पेयर के साथ, जब दो लिंक, जब दो लिंक आपस में कनेक्टेड हो, जब दो लिंक आपस में कनेक्टेड हो और इनका कनेक्शन इस तरीके से बना हो कि वह कनेक्शन लोअर पेयर बना रहा हो, तभी हम बाइनरी ज्वाइंट बोलेंगे। तो सवाल हमारा यहाँ पे आता है कि हमारे पास अभी भी दो लिंक, जो कि लिंक वन है वो एक कैम है, लिंक वन और लिंक टू के बीच में भी यहाँ पे एक कनेक्शन बन रहा है और यह कनेक्शन पॉइंट कांटेक्ट होने की वजह से, पॉइंट कांटेक्ट होने की वजह से यह हायर पेयर है। क्या है? हायर पेयर है। तो कहता है कि जब दो लिंक आपस में हायर पेयर से जुड़े हुए हों, लोअर पेयर से नहीं, हायर पेयर से जुड़े हुए हों, तो क्या यह ज्वाइंट बाइनरी ज्वाइंट कहा जाएगा? तो इसका आंसर है my dear कि नहीं कहा जाएगा। लिखा है हमने कि कनेक्शन ऑफ टू लिंक, क्या? कनेक्शन ऑफ टू लिंक, दो लिंक को आपस में कनेक्ट करना है, दो लिंक को आपस में कनेक्ट करना है, बट अगर यह कनेक्शन, यह कनेक्शन लोअर पेयर बनाते हुए बना है, लोअर पेयर को बनाते हुए कनेक्शन मेंटेन हुआ है, तभी उस केस में इन दोनों लिंक के बन, बीच में बने हुए ज्वाइंट को हम बाइनरी ज्वाइंट कहेंगे। यहाँ पे लिंक नंबर वन और लिंक नंबर टू के बीच में जो कनेक्शन बना है हमारा, यह कनेक्शन लोअर पेयर ना होके हायर पेयर है। ऐसे केस में इस कनेक्शन को हम बाइनरी ज्वाइंट नहीं कह पाएंगे। जब हायर पेयर कनेक्ट होगा, हायर पेयर आ जाएगा, तो वो बाइनरी ज्वाइंट नहीं कहा जाएगा। कनेक्शन ऑफ टू लिंक, यहाँ पे जो हमारा कनेक्शन है, कनेक्शन ऑफ टू लिंक है, यहाँ पे भी दो लिंक का कनेक्शन है, लेकिन यहाँ पे दोनों लिंक का कनेक्शन बाइनरी ज्वाइंट नहीं है, not a binary joint. क्यों नहीं है? क्योंकि यह बाइनरी ज्वाइंट हमारा हायर पेयर पे बना हुआ है। नहीं, ये, यह, यह कनेक्शन जो हमारे लिंक नंबर वन और लिंक नंबर टू पे बना हुआ है दोनों लिंक के बीच में, यह हायर पेयर पे बने होने की वजह से बाइनरी ज्वाइंट नहीं कहा जाएगा। ठीक, आगे चलते हैं।
टर्नरी ज्वाइंट किसको बोलेंगे? बोलता है माय डियर, जब आपके पास तीन तीन लिंक हो, क्या हो आपके पास तीन तीन अलग अलग लिंक हो, link number one, link number two, link number three, ये तीनों के तीनों लिंक आपस में एक जगह इस तरीके से जुड़े हो कि इनका कनेक्शन लोअर पेयर बनाए, इन तीनों लिंक का कनेक्शन आपस में लोअर पेयर बनाए। तो देखते हैं इसको, हमारे पास एक लिंक है जिसको हमने लिंक नंबर वन दिखाया है, दूसरा लिंक लिंक नंबर टू है और तीसरा एक लिंक है जो लिंक नंबर तीन है। ये तीनों के तीनों लिंक एक पॉइंट पे लोअर पेयर के साथ आपस में कनेक्टेड हैं। क्या है यहाँ पे? ये लोअर पेयर है, ये लोअर पेयर है, और लोअर पेयर पे जब जब माय डियर लिंक आपस में कनेक्ट होंगे, तीन लिंक एक साथ लोअर पेयर बनाते हुए ज्वाइंट हो जाएंगे, तो उस केस में माय डियर ऐसे कनेक्शन को हम लोग, ऐसे पेयर को हम लोग टर्नरी ज्वाइंट कहेंगे। क्या कहेंगे? टर्नरी ज्वाइंट। हमने लिखा है यहाँ पे, हमने लिखा है when where where three links are connected, where three links are connected. तो जब तीन लिंक आपस में कनेक्टेड हो और किस तरीके से कनेक्टेड हो कि वो लोअर पेयर बनाए, लोअर पेयर बनाए, उसी केस में हम उस कनेक्शन को टर्नरी ज्वाइंट बोलेंगे। यहाँ पे माय डियर देखते हैं, लिंक नंबर वन और लिंक नंबर टू के बीच में जो कनेक्शन है वो एक बाइनरी ज्वाइंट काउंट किया जाएगा। लिंक नंबर टू और लिंक नंबर थ्री के बीच में जो कनेक्शन बना हुआ है वहां पे भी एक हमको बाइनरी ज्वाइंट मिल रहा है। लिंक नंबर वन और लिंक नंबर थ्री के बीच में जो कनेक्शन बना हुआ है वह भी एक बाइनरी ज्वाइंट है। Out of this three binary, हमारे पास जो ये तीन बाइनरी ज्वाइंट हमको मिले हुए हैं, इन तीनों बाइनरी ज्वाइंट में से माय डियर, इन तीनों बाइनरी ज्वाइंट में से सिर्फ और सिर्फ दो binary joint independent binary joint है और तीसरा एक जो बाइनरी ज्वाइंट यहाँ पे है वो डिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट है। इसको, इसका क्या मतलब है? Independent binary joint, dependent binary joint, इसको समझते हैं, इसको समझते हैं। हमने तीन लिंक का यूज करके इनका कनेक्शन बनाया, इनका ज्वाइंट बनाया, इनका पेयर बनाया और तीनों के तीनों ये लोअर पेयर पे ज्वाइंट हमने बनाया है। हमने जब ये ज्वाइंट अपना बनाना शुरू किया, हमने जब ये अपना ज्वाइंट बनाना शुरू किया तो हम लिंक नंबर वन को लेकर आए। क्या लेकर आए?
हम क्या लेकर आए, एक लिंक लेकर आए जिसको हम दिखा रहे हैं हमारा लिंक नंबर वन है। ठीक, हमारा क्या है, लिंक नंबर वन है। उसके बाद एक और लिंक लाएं जो कि क्या है, लिंक नंबर टू है। फिर क्या किया हमने, एक और लिंक हमने ले, हम लेकर आए, क्या एक और लिंक लाए हैं जो कि लिंक नंबर थ्री है। Link number one, link number two और लिंक नंबर थ्री को लेकर हमने इनका लोअर पेयर पे कनेक्शन बनाया। ठीक है, लोअर पेयर पे इनका कनेक्शन बनाया। लिंक नंबर वन और लिंक नंबर टू के बीच में, लिंक नंबर वन और लिंक नंबर टू के बीच में एक कनेक्शन हमारा बना। वन टू के बीच में एक कनेक्शन बना। लिंक टू और थ्री के, लिंक वन और टू के बीच में बना। लिंक टू और लिंक थ्री के बीच में एक हमको ज्वाइंट पेयर या कनेक्शन मिला, लिंक टू और लिंक थ्री के बीच में। ठीक है my dear, अब देखिएगा हमने क्या करा, हमने लिंक वन और लिंक टू के बीच में एक कनेक्शन बनाया जिसके लिए दो लिंक यूज किया, लिंक नंबर वन और लिंक नंबर टू। फिर क्या किया, लिंक, लिंक नंबर टू और लिंक नंबर तीन के बीच में एक लोअर पेयर से कनेक्शन बनाने के लिए हमने एक तीसरा लिंक यहाँ पे लगाया और हमें क्या मिला, लिंक नंबर टू और थ्री के बीच में एक बाइनरी ज्वाइंट मिला, बाइनरी ज्वाइंट। इसके पहले लिंक नंबर वन और टू के बीच में भी हमको एक बाइनरी ज्वाइंट मिल चुका था, बाइनरी ज्वाइंट मिल चुका था। ठीक है, अब देखा जाए my dear, link number one और थ्री के बीच में हम कोई कनेक्शन बनाने की कोशिश नहीं किए हैं। लिंक नंबर वन और link number two, link number one, link number one और लिंक नंबर थ्री के बीच में जो हमारा यहाँ पे कनेक्शन मिल रहा है, जो ज्वाइंट मिल रहा है, ये ऑटोमेटिक मिला है, अपने आप मिला है। इसका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ कि हम वन और टू, वन और टू के बीच में एक बाइनरी ज्वाइंट बनाना चाहे, हम टू और थ्री के बीच में एक बाइनरी ज्वाइंट बनाना चाहे हैं, लेकिन लिंक नंबर वन और लिंक नंबर थ्री के बीच में ऑटोमेटिक अपने आप हमको एक और एक्स्ट्रा पेयर मिला, एक एक्स्ट्रा ज्वाइंट मिला। तो लिंक नंबर वन और टू के बीच में जो बाइनरी ज्वाइंट मिला है, एक यहाँ पे बाइनरी ज्वाइंट, दूसरा दो और तीन लिंक, लिंक के बीच में एक दूसरा बाइनरी ज्वाइंट, ये क्या कहे जाएंगे हमारा इंडिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट। और तीसरा जो अपने आप मिला है उसको हम लोग क्या कहेंगे, डिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट। हमारे पास तीन में से आप किसी दो को सिलेक्ट करके बनाने की कोशिश करिए, तीसरा अपने आप मिलेगा। आपकी इच्छा है टू थ्री वन थ्री के बीच में बनाइए, टू थ्री बाइनरी और वन थ्री बाइनरी बनाने की कोशिश करिएगा तो वन टू अपने आप मिलेगा। इसी तरीके से वन टू और टू थ्री दो लिंक आप सेलेक्ट करिए और ज्वाइंट बनाने की कोशिश करिए, तीसरा अपने आप मिलेगा। तो जो हम पहले से सेलेक्ट करके बनाने की कोशिश कर रहे हैं उसको इंडिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट कहेंगे, और जो अपने आप तीसरा एक और बाइनरी ज्वाइंट मिलने लग रहा है उसको हम लोग क्या कहेंगे, उसको हम लोग क्या कहेंगे, डिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट। ठीक है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे माय डियर, उसको देखना बहुत जरूरी है। वो क्या है, एक टर्नरी ज्वाइंट, एक टर्नरी ज्वाइंट दो बाइनरी ज्वाइंट के बराबर होता है। एक टर्नरी ज्वाइंट दो बाइनरी ज्वाइंट, एक टर्नरी ज्वाइंट दो बाइनरी ज्वाइंट के बराबर होता है। दो बाइनरी ज्वाइंट जो हमने लिख रखा है यहाँ पे, उसका मतलब वही है independent binary joint, independent binary joint. एक टर्नरी ज्वाइंट दो इंडिपेंडेंट बाइनरी के बराबर होता है, लेकिन जब इस तीन लिंक का यूज करके ज्वाइंट बनाया गया है लोअर पेयर पे, तो आपको तीन तीन बाइनरी ज्वाइंट दिख रहे हैं। क्या दिख रहे हैं? तीन तीन बाइनरी ज्वाइंट दिख रहे हैं, एक दो तीन। लेकिन इन तीनों में से, इन तीनों में से दो हमारे इंडिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट हैं, दो इंडिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट है। इसीलिए एक टर्नरी ज्वाइंट को, एक टर्नरी ज्वाइंट को आगे चल के हम लोग दो बाइनरी ज्वाइंट के इक्विवेलेंट कंसीडर करेंगे। आगे देखते हैं क्वाटरनरी ज्वाइंट। क्वाटरनरी ज्वाइंट क्या करेंगे माय डियर, इसमें चार चार लिंक लेकर आएंगे, link number one, link number two, link number three, link number four. इस चारों लिंक को एक साथ, इस चारों लिंक को एक साथ लोअर पेयर बनाते हुए इनको कनेक्ट करेंगे। लोअर पेयर बनाते हुए हमने यहाँ पे क्या किया है, टर्निंग पेयर बनाते हुए ताकि लोअर पेयर इनका बन जाए। और जब लोअर पेयर हमने बनाने की कोशिश किया है माय डियर, तो हमको यहाँ पे टोटल छः, अच्छा जितने आप लिंक लेकर आए हैं, यहाँ पे हम चार लिंक लेकर आए हैं, तो four C two combination possible होगा। आप पेयर बनाएंगे दो दो का, चार लिंक लेकर दो दो का पेयर बनाने की कोशिश करेंगे तो जो टोटल नंबर आप, पेयर आपको दिखेगा वो फोर सी टू से आएगा। फोर सी टू को क्या बोल देंगे हम, factorial four upon factorial two into factorial four minus two. इसको सॉल्व करेंगे तो ऊपर क्या आ जाएगा, four into three into two into one.
divided by factorial two का मतलब है टू इंटू वन, ठीक है, टू ही हो गया। फैक्टोरियल फोर माइनस टू ये हो जाएगा फैक्टोरियल टू, और इस फैक्टोरियल टू के बदले में यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू इंटू वन यानी टू ही लिखेंगे। तो टू इंटू टू फोर हुआ, ये फोर इस फोर के साथ कैंसिल आउट हुआ, आपको यहाँ पे सिक्स मिलेगा। इसका मतलब अगर चार लिंक लेके दो दो का पेयर बनाने की कोशिश करेंगे तो टोटल छः पेयर बन के तैयार होगा। ठीक है, टोटल छः पेयर बन के तैयार होगा। हमने क्या किया है, link number one, link number two, link number three और लिंक नंबर चार, इस चारों लिंक को एक साथ टर्निंग पेयर पे बनाते हुए एक जगह कनेक्ट कर दिया है ताकि ताकि हमको लोअर पेयर मिल जाए। ठीक, लिंक नंबर वन और टू के बीच में आपको एक बाइनरी मिलेगा, वन टू के बीच में एक बाइनरी, टू थ्री के बीच में एक बाइनरी, टू थ्री के बीच में एक बाइनरी मिल गया। एक, एक साइड से काउंट करते हैं, वन टू के बीच में एक बाइनरी, वन थ्री के बीच में एक पेयर हमारा मिलेगा बाइनरी का, वन फोर के बीच में एक पेयर मिलेगा बाइनरी का। आगे लिंक नंबर टू और थ्री के बीच में एक हमारा बाइनरी मिलेगा, लिंक नंबर टू थ्री हो गया, लिंक नंबर टू फोर के बीच में हमको फिर से एक बाइनरी मिलेगा, ठीक। और आखिरी जो मिलेगा वो लिंक नंबर थ्री और फोर के बीच में हमको एक और बाइनरी ज्वाइंट मिलेगा। ठीक है my dear, अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो बात है इसको ध्यान रखना ये कि इस चार लिंक का यूज करके जो हमने बाइनरी ज्वाइंट बनाने की कोशिश की है लोअर पेयर पे, टोटल छः पेयर हमारे पास बन के आए हैं। इस छः पेयर में से, इस छः पेयर में से तीन हमारे इंडिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट हैं, इंडिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट है, और इसमें से तीन और तीन तो यहाँ पे इंडिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट है और तीन डिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट है। इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट, तीन इंडिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट है, तीन डिपेंडेंट है। कहना क्या चाह रहा है कि अगर आप कोशिश करिए, आप कोशिश करिए इसमें से कोई तीन बाइनरी, इसमें से कोई तीन आप ज्वाइंट बनाने की कोशिश करिए, कोई तीन बाइनरी ज्वाइंट बनाने की कोशिश करिए, तीन अपने आप मिलेगा। ठीक है my dear, आप तीन बनाने की कोशिश करिए, जैसे वो आप वन टू बनाना चाहे, टू थ्री बनाना चाहे, वन टू बनाना चाहे, टू थ्री बनाना चाहे, थ्री फोर बनाना चाहे, आप तीन बनाने की कोशिश करेंगे, बाकी तीन अपने आप मिलेगा। वो कैसे?
ये हमने अब इसमें हम क्या करेंगे, लिंक को कनेक्ट करते जाएंगे। ये लिंक नंबर वन, ये लिंक नंबर टू, ये लिंक नंबर थ्री और ये क्या है हमारे पास, लिंक नंबर फोर, ये लिंक नंबर फोर। My dear, हम यहाँ पे चार लिंक लेकर चारों लिंक को आपस में एक पिन के द्वारा जोड़े हैं और इस तरीके से जोड़े हैं कि ये चारों लोअर पेयर पे कनेक्ट हो जाएं। तो इस तरीके से हमने वन टू बनाना चाहा, link number one, link number one और टू लेके एक वन टू बाइनरी बनाना चाहा, टू थ्री लेके लिंक नंबर टू और थ्री का यूज करके टू थ्री टू थ्री के बीच में एक बाइनरी बनाना चाहा और थ्री फोर लेके थ्री थ्री और फोर के बीच में एक और बाइनरी ज्वाइंट बनाना चाहा। ये तो तीन हमारी चाहत थी, लेकिन मिला हमें क्या, धमाके पे धमाका। क्या मिला हमें, धमाके पे धमाका। क्यों? आपने बनाना चाहा क्या क्या, वन टू टू थ्री और थ्री फोर के बीच में बाइनरी ज्वाइंट बनाना चाहा, लेकिन आपको मिला क्या, धमाके पे धमाका। वो कैसे, वन टू वन टू के बीच में one two one three one four one four, इतना ही रखना है वन फोर तक। One two one three one four, one two के बीच में एक, वन थ्री के बीच में एक, वन फोर के बीच में एक, ठीक है। और क्या मिला आपको, और क्या मिला आपको, टू को देखते हैं, आपको फिर मिलेगा टू थ्री मिलेगा, टू थ्री के बीच में एक बाइनरी, टू फोर के बीच में एक बाइनरी, और क्या मिलेगा, और क्या मिलेगा आपको, थ्री फोर के बीच में एक बाइनरी। हम क्या बनाना चाहे थे, वन टू के बीच में एक बाइनरी बन जाए, वन टू के बीच में एक बाइनरी बन जाए, टू थ्री के बीच में क्या बन जाए, एक और बाइनरी बन जाए। यहाँ पे हमने बनाया टू थ्री के बीच में एक बाइनरी बनाना चाहा, थ्री फोर के बीच में एक बाइनरी ज्वाइंट बनाना चाहा, थ्री फोर के बीच में एक हम यहाँ पे ज्वाइंट बनाना चाहें। तीन तो हम बनाना चाहे थे, लेकिन हमको मिला कितना टोटल छः, इसका मतलब तीन हमारे पास एक्स्ट्रा मिल गया। तीन क्या मिल गया, एक्स्ट्रा मिल गया। जो एक्स्ट्रा मिला है my dear, ये डिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट है। इसीलिए इसीलिए क्या बोलेंगे अब हम कि एक क्वाटरनरी ज्वाइंट, एक क्वाटरनरी ज्वाइंट तीन इंडिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट के बराबर होते हैं। ये बहुत ही कंसेप्चुअल पॉइंट है, इसको ध्यान से आप लोग पढ़ चुके होंगे, इसको रिवाइज करते रहिएगा।
एक क्वाटरनरी ज्वाइंट तीन बाइनरी ज्वाइंट के, तीन कैसे ज्वाइंट के, तीन बाइनरी ज्वाइंट के, और ये तीनों के तीनों जो बाइनरी ज्वाइंट होंगे वो इंडिपेंडेंट होंगे। कैसे होंगे? इंडिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट होंगे, इंडिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट कहे जाएंगे। तो हमने क्या पढ़ा कि अगर आप टर्नरी ज्वाइंट बनाने की कोशिश करेंगे तो एक टर्नरी दो बाइनरी के बराबर होगा और एक क्वाटरनरी तीन तीन बाइनरी के बराबर होगा, और तीनों बाइनरी इंडिपेंडेंट बाइनरी ज्वाइंट होंगे। आगे देखते हैं kinematic chain. Theory of machine subject में हम मैकेनिज्म पढ़ रहे हैं, और मैकेनिज्म में जब आगे पढ़ाई करेंगे इसके तो हमारा सारा डिस्कशन जो है कि मैकेनिज्म में जो चलेगा वो काइनेमेटिक चेन से मैकेनिज्म बनाने की प्रक्रिया में चलेगी। अभी तो हम क्या पढ़ेंगे अभी, काइनेमेटिक चेन। काइनेमेटिक चेन होता क्या है? काइनेमेटिक चेन my dear ये कहता है कि ये लिंक का कनेक्शन है। क्या है? लिंक का कनेक्शन है, और लिंक लिंक आपस में एक के बाद एक इस तरह से जुड़ते गए हैं, क्या कनेक्ट होते गए हैं। आपके पास एक लिंक है, इस लिंक को दूसरे लिंक से जोड़ा जाएगा, इस दूसरे लिंक को तीसरे लिंक से कनेक्ट किया जाएगा, और जो आखिर में लिंक होगा लास्ट लिंक को फिर से हमें पहले वाले लिंक के साथ फिर से हमें क्या करना पड़ेगा, इस पहले वाले लिंक को और लास्ट वाले लिंक को फिर से एक लिंक लगाकर क्लोज चेन बनाना होगा। लास्ट वाले को पहले वाले से मिला के, ये ऊपर तो मैंने खाली दिखा दिया, इसको कैसे बना, ऐसे समझिए, ये तीन है ना, पहला दूसरा तीसरा मानिए, तो चौथे को इस तरीके से ज्वाइंट करिए कि ये लास्ट वाले को फिर से ज्वाइंट हो जाए और एक क्लोज चेन बनाए। ठीक, देखते हैं इसको। काइनेमेटिक चेन किसको बोलेंगे कि इफ ऑल द लिंक्स, क्या कह रहा है कि ऑल द लिंक मतलब सभी के सभी लिंक आपस में कनेक्टेड हो, आपस में क्या हो, कनेक्टेड हो, और इनका कनेक्शन इस तरीके से बना हो my dear कि पहला वाला लिंक, पहला वाला लिंक कनेक्टेड हो लास्ट लास्ट लिंक से in order to have a close chain. Close chain बनाता हुआ ये आपस में कनेक्ट करे। पहला वाला लिंक, पहला वाला लिंक लास्ट वाले लिंक से कनेक्ट होते हुए एक क्लोज चेन बनाए। साथ ही साथ, अभी बात पूरी नहीं हुई है, साथ ही साथ सभी के सभी जो लिंक है उनके बीच में जो रिलेटिव मोशन हो, सभी रिलेटिव मोशन हो, कैसे हो हमारे बीच वो, इस क्लोज चेन में जितने भी रिलेटिव मोशन मिले आपको सारे के सारे कैसे मिले, कंस्ट्रेंड। कंस्ट्रेंड चिल्ला चिल्ला के हमने पढ़ा था कि कंस्ट्रेंट का मतलब क्या होता है, कि कंस्ट्रेंट का मतलब जब कंस्ट्रेंट वर्ड यूज करेगा तो बोलेगा डिजायर्ड। तो कहता है कि काइनेमेटिक चेन में जब हम पहले लिंक को लास्ट लिंक के साथ इस तरीके से कनेक्ट करें कि एक एक क्लोज लूप बनाए, एक क्लोज चेन बनाए, और इस क्लोज चेन के अंदर जितने भी रिलेटिव मोशन आपको दिखे, सारे के सारे रिलेटिव मोशन कंस्ट्रेंड मोशन होने चाहिए। और एक कंस्ट्रेंड मोशन my dear, ये जो कंस्ट्रेंड वर्ड आ रहा है, ये कंस्ट्रेंट जो है, ये हमारा कंस्ट्रेंट किस तरीके से हो, ये जो हमने कंस्ट्रेंट हमारे काइनेमेटिक चेन के अंदर, इस हमारे काइनेमेटिक चेन के अंदर एक हम अभी वैसे एक चेन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक, एक चेन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। कह रहा है कि आप कुछ भी करते जाइए, एक दूसरे से जोड़ते जाइए, ठीक है, जोड़ते जाइए, आप जोड़ते जाइए। कह रहा पहला वाला लास्ट वाले से कनेक्ट हो और इस तरीके से कनेक्ट हो कि एक क्लोज चेन बनाए, हो गया ना क्लोज चेन, क्लोज चेन बनाए, साथ ही साथ, साथ ही साथ असली जो बात है अभी बोलना बाकी है, साथ ही साथ, साथ ही साथ क्या हो, जितने भी हमारे रिलेटिव मोशन लिंक के बीच में दिखे, जितने भी रिलेटिव मोशन दिखे, जितने भी रिलेटिव मोशन दिखे, जितने भी रिलेटिव मोशन दिखे, सारे के सारे रिलेटिव मोशन कंस्ट्रेंड मोशन हो। और जब हम बात कर रहे हैं कंस्ट्रेंड मोशन की, कंस्ट्रेंड हो, तो कंस्ट्रेंड का मतलब है क्या, चाहे तो वो सक्सेसफुली कंस्ट्रेंड हो या कंप्लीटली कंस्ट्रेंड हो। कंप्लीटली कंस्ट्रेंड हो क्या या सक्सेसफुली कंस्ट्रेंड हो। हमने पढ़ा था my dear कि जब कंप्लीटली कंस्ट्रेंड होगा, जब कंप्लीटली कंस्ट्रेंड होगा तो वो सिस्टम से कंस्ट्रेंड होगा। इसका मतलब सिस्टम, इसका मतलब सिस्टम उस मोशन को खुद से ही मजबूर कर रहा होगा कि वो डिजायर आउटपुट दे, आउटपुट दे। तो ये सक्सेसफुली कंस्ट्रेंट भी होगा, हो सकता है, और कंप्लीटली कंस्ट्रेंट भी हो सकता है। आगे देखते हैं, ठीक है, यहां तक हो गया कि कंस्ट्रेंट, जब हमारा सारा का सारा मोशन कंस्ट्रेंट मोशन हो तो ऐसे चेन को हम काइनेमेटिक चेन कहेंगे। ऐसे चेन को हम क्या कहेंगे, काइनेमेटिक चेन। तो क्या बोला my dear, ये जो काइनेमेटिक चेन होते हैं, ये जो काइनेमेटिक चेन होते हैं, इनको हम कंस्ट्रेंड चेन भी कहते हैं। क्या कहते हैं, कंस्ट्रेंड चेन भी कहते हैं। Kinematic chain is also known as, also known as constrained chain. यहां तक समझ में आया होगा। अब हम आगे चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। ये तो हो गया। हमने क्या पढ़ा अभी कि काइनेमेटिक चेन जो हमारे पास बना हुआ, अभी हमने बनाया काइनेमेटिक चेन कि पहले लिंक को, लिंक को बारी बारी से एक दूसरे से कनेक्ट करते जाते हैं और इस तरीके से कनेक्ट करें कि पहला लिंक लास्ट लिंक से कनेक्ट हो, साथ ही साथ वो क्लोज चेन बनाए, इसके साथ उनके बीच में जितने भी रिलेटिव मोशन मिले सारे के सारे रिलेटिव मोशन कंस्ट्रेंड मोशन हो। और ये हमारा कंस्ट्रेंड मोशन जो है ये चाहे तो सक्सेसफुली कंस्ट्रेंड मोशन हो या कंप्लीटली कंस्ट्रेंड मोशन हो। तो काइनेमेटिक चेन को हम क्या कहेंगे, kinematic chain is a constrained chain. कैसा चेन, कंस्ट्रेंड चेन। साथ ही साथ अगर आप इस काइनेमेटिक चेन को, इस काइनेमेटिक चेन को अपने लाइफ में प्रैक्टिकली कहीं यूज करना चाह रहे हैं, काइनेमेटिक चेन को अगर यूज करना चाह रहे हैं, तो आपको एक लिंक हर हाल में फिक्स करना पड़ेगा। अपने काइनेमेटिक चेन का एक लिंक फिक्स करना पड़ेगा। अच्छा, क्यों फिक्स करना पड़ेगा? वो इसलिए फिक्स करना पड़ेगा my dear कि जब भी किसी सिस्टम में हम इनपुट देते हैं, जब भी किसी सिस्टम में हम इनपुट देते हैं तो वो इनपुट जो वो इनपुट हम जो देते हैं वो ग्राउंड के रेस्पेक्ट में दिया जाता है। तो अगर आपको अपने काइनेमेटिक चेन में कोई एक इनपुट लिंक बनाना है और इनपुट जब भी दिया जाता है my dear, वो फिक्स लिंक, लिंक के करस्पॉन्डिंग दिया जाता है, with respect to fix link दिया जाता है। तो अपने काइनेमेटिक चेन को में हम क्या करेंगे, एक लिंक को फ्यूज, यूज करना चाहिए अगर काइनेमेटिक चेन को, तो हमको एक लिंक को हर हाल में फिक्स करना पड़ेगा। और जैसे ही my dear, जैसे ही आप अपने काइनेमेटिक चेन के एक लिंक को आप फिक्स करेंगे, ग्राउंड के साथ जोड़ देंगे, कनेक्ट करेंगे, अब आपका काइनेमेटिक चेन मैकेनिज्म बन चुका है। क्या बन चुका है? मैकेनिज्म बन चुका है। मैकेनिज्म क्या होगा? Which can give desired output with respect to given output. आप किसी एक लिंक पे इनपुट देंगे और उसके करस्पॉन्डिंग आपको डिजायर आउटपुट मिलेगा, और आपको जो ये मैकेनिज्म मिला है my dear, एक काइनेमेटिक चेन के एक लिंक को फिक्स करने के बाद मिला है। My dear, ये जो मैकेनिज्म है, जनरली ये मैकेनिज्म जो है ये साइंस के बच्चे भी पढ़ते हैं। जब कोई बच्चा बीएससी कर रहा होता है, बीएससी कर रहा होता है, साइंस का स्टूडेंट होता है, तो यहाँ तक की पढ़ाई वो, वो भी करता है मैकेनिज्म। तो हमारे इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं जो टेक्नोलॉजी की पढ़ाई करते हैं, इंजीनियरिंग की पढ़ाई करते हैं, उनका जो साइंस के स्टूडेंट हैं उनसे वो डिफरेंट पढ़ाई कैसे करते हैं। बीएससी के बच्चे जो साइंस के बैकग्राउंड की पढ़ाई कर रहे हैं वो यहीं पे आकर रुक जाएंगे, उनका स्टडी कंप्लीट हो गया यहीं तक, ठीक। वो कैसे देगा आपको डिजायर आउटपुट, कैसे देगा वो बच्चा भी बता सकता है, लेकिन आप इंजीनियरिंग कर रहे हैं, आप इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं, आपका काम यहाँ पे खत्म नहीं हुआ। मैकेनिज्म क्या है? मैकेनिज्म एक कॉन्सेप्ट है। मैकेनिज्म क्या है my dear? Mechanism एक कॉन्सेप्ट है, और हम तो इंजीनियरिंग कर रहे हैं, हमें my dear इस कॉन्सेप्ट का यूज करके एक मशीन बनाना है, हमें इस मैकेनिज्म का यूज करके एक मशीन बनाना है। तो जो इंजीनियरिंग की पढ़ाई करते हैं बच्चे, वो कॉन्सेप्ट को यूज करते हैं, यूटिलाइज करते हैं मशीन बनाने के लिए। और जैसे ही आपका मशीन बना my dear, जैसे ही मशीन बना, मशीन बना कैसे था? मैकेनिज्म को जब हम यूटिलाइज करेंगे, प्रैक्टिकल यूटिलाइजेशन इसका करेंगे, तो मशीन बनेगा और वो मशीन आपका डिजायर्ड आउटपुट दे दिया, हमको डिजायर्ड आउटपुट ऑब्टेन्ड हो गया, मिल चुका है। यहाँ पे मैकेनिज्म था तो मैकेनिज्म ये बोल रहा था कि आपका ये मैकेनिज्म आपको डिजायर्ड आउटपुट दे सकता है, कैन लगा है ना, बोला है कि दे सकता है, लेकिन जैसे ही आपने इसका यूटिलाइजेशन किया अपने मशीन में, अब आपको डिजायर्ड आउटपुट मिल चुका है।
तो I think यहाँ तक आपको समझ में आया होगा अच्छे से। अब हम आगे चलते हैं। Degree of freedom, degree of freedom क्या है my dear? Degree of freedom बोलता है आज़ादी, घूमने की आज़ादी, मोबिलिटी। क्या है डिग्री ऑफ फ्रीडम? क्या है? मोबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है। डिग्री ऑफ फ्रीडम को यहाँ पे डिफाइन किया गया है कि minimum number of independent variable, क्या? Minimum number of independent variable required to, minimum number of independent variable required to define the position, position or motion. यहाँ पे और रहेगा पोजीशन आर मोशन। इसका मतलब क्या है? डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या बोल रहा है आपका? ये पोजीशन, पोजीशन या मोशन, किसी सिस्टम के पोजीशन या मोशन को डिफाइन करने के लिए आपको कितने इंडिपेंडेंट, कितने इंडिपेंडेंट वेरिएबल की जरूरत पड़ रही है, उस minimum number of independent variable को हम लोग क्या बोलेंगे? अपने सिस्टम का डिग्री ऑफ फ्रीडम, अपने सिस्टम का डिग्री ऑफ फ्रीडम। तो my dear जैसा यहाँ पे लिखा है कि डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। अपने सिस्टम के पोजीशन या मोशन को डिफाइन करने के लिए कितने इंडिपेंडेंट वेरिएबल की रिक्वायरमेंट हो रही है उसको आप लोग डिग्री ऑफ फ्रीडम बोल रहे हैं। तो यहाँ पे क्या डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या बता रहा है? Minimum number of independent variable required to define the position or motion, position, position or motion. My dear ये पोजीशन या मोशन जो वर्ड लिखा गया है ये एक दूसरे के एनालॉगस है। क्या है? Analogous. Theory of machine subject में my dear, theory of machine और फ्लूइड के सब्जेक्ट में हम मोशन को डिफाइन कर, करते हैं। किसको करते हैं? हम जब fluid of machine, fluid of machine मतलब फ्लूइड मैकेनिक्स एफएम या theory of machine, fluid mechanics या थियरी ऑफ मशीन में हम मोशन से डिफाइन करते हैं अपने इंडिपेंडेंट वेरिएबल को। आप डिग्री ऑफ फ्रीडम की पढ़ाई my dear thermodynamics और मटेरियल साइंस में भी करते हैं, और थर्मोडायनामिक्स के अंदर हम जो वहाँ पे इंडिपेंडेंट वेरिएबल डिफाइन करते हैं, स्टडी करते हैं, वो पोजीशन होता है, और उस पोजीशन को थर्मोडायनामिक्स के अंदर my dear हम लोग क्या बोलते हैं? स्टेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टेट बोलते हैं। और थर्मोडायनामिक्स में ही my dear, thermodynamics के अंदर ही स्टेट का चेंज होना, स्टेट का चेंज होना, हमारा कोई सिस्टम एक स्टेट से दूसरे स्टेट पे जब जाता है, अपना स्टेट बदलता है, तो उस स्टेट चेंज होने की प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं थर्मोडायनामिक्स में? प्रोसेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्रोसेस। क्या बोलते हैं? थर्मोडायनामिक प्रोसेस बोलते हैं। लेकिन जब हम mechanics, rigid body, rigid body of mechanics की बात करते हैं, मतलब मैकेनिक्स की पढ़ाई कर रहे होते हैं, तो my dear हमारा वहां पे पोजीशन जो है, उस वहां पे पोजीशन को डिफाइन करने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं? कोऑर्डिनेट।
कोऑर्डिनेट। और कोऑर्डिनेट का चेंज होना भी क्या है? मोशन है। कोऑर्डिनेट का चेंज होना क्या है? मोशन है। तो हम थ्योरी ऑफ मशीन में आगे जो अपना डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात करेंगे वो मोशन पे कंसंट्रेट होकर अपना स्टडी करेंगे। आगे देखते हैं my dear, आपके पास कोई ऑब्जेक्ट है, क्या है? कोई ऑब्जेक्ट है, उस ऑब्जेक्ट को हम लोग लिंक बोलेंगे। क्या बोलेंगे? हमारे पास कोई एक लिंक है और हम जो देखने जा रहे हैं थ्री डी स्पेस के अंदर, एक चीज़ आपको बता देते हैं यहाँ पे कि my dear, space के अंदर, इस स्पेस में हमारे पास तीन इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट है। क्या है? हमारे पास तीन इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट है। हमारे कितने इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट है? तीन, X, Y, Z. My dear, इस तीन इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट के अंदर हमारे पास तीन इंडिपेंडेंट प्लेन भी है। क्या है? तीन इंडिपेंडेंट प्लेन भी है, तीन इंडिपेंडेंट प्लेन है। इस प्लेन को हम लोग बोल रहे हैं एक्स जेड प्लेन, इस प्लेन को हम लोग बोल रहे हैं एक्स वाई प्लेन, और इस प्लेन को हम लोग बोल रहे हैं क्या? Y Z plane. तो थ्री डी स्पेस के अंदर my dear तीन इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट होते हैं, तीन इंडिपेंडेंट प्लेन भी होते हैं। और इसी थ्री डी स्पेस में अगर हमारे पास कोई एक लिंक हो, कोई एक ऑब्जेक्ट हो, तो हम देखते हैं कि उसके पास वो स्पेस में कितना मोशन कर सकता है। हमने यहाँ पे एक डायग्राम बनाया है my dear. X Y Z हमारे पास कोऑर्डिने-, कोऑर्डिनेट है, एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट है। ये कोऑर्डिनेट तीन इंडिपेंडेंट प्लेन भी बना रहे हैं, एक X Y plane, Y Z plane, X Z plane. हम देखते हैं कि हमारा जो एक लिंक है वो स्पेस में कितना मोशन कर रहा है, इसको समझते हैं। हमारे पास एक बॉक्स है, एक इसको एज ए लिंक काउंट करेंगे हम। हम देखते हैं कि स्पेस में कितना मोशन कर सकता है। देखते हैं, हमने दिखाया है हॉरिजॉन्टल एक्सिस को यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट, ये एक्स कोऑर्डिनेट में ट्रांसलेट कर सकता है। क्या कर सकता है? एक्स कोऑर्डिनेट में, एक्स में ट्रांसलेट कर सकता है, ठीक है, वाई में ट्रांसलेट कर सकता है। हमारा ये लिंक, हमारा ये लिंक जो है ये वाई में ट्रांसलेट कर सकता है, एक्स में गया ट्रांसलेट करके, वाई में गया ट्रांसलेट करके, ठीक है, जेड में भी ट्रांसलेशन कर सकता है। तो एक तरह से देखा जाए, एक तरह से देखा जाए तो थ्री डी स्पेस के अंदर हमारे ये एक लिंक के पास तीन ट्रांसलेशन होंगे, थ्री ट्रांसलेटरी मोशन होंगे। साथ ही साथ, साथ ही साथ ये हमारा जो लिंक है, ये हमारा जो लिंक है ये और क्या कर सकता है, इस हमारे एक्स जेड प्लेन यानी हॉरिजॉन्टल प्लेन में ये रोटेट कर सकता है, ये हॉरिजॉन्टल प्लेन में रोटेट कर सकता है, ठीक। और क्या कर सकता है, इस एक्स एक्सिस के अबाउट, इस एक्स एक्सिस के अबाउट एक और रोटेशन कर सकता है। पहला रोटेशन इस जब प्लेन में कर रहा है तो इस जेड एक्सिस के अबाउट, एक्सिस ऑफ रोटेशन इसका जेड एक्सिस है, सॉरी वर्टिकल एक्सिस को हमने वाई दिखा रखा है, वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस के अबाउट एक रोटेशन मिला, ठीक है। एक्स एक्सिस के अबाउट एक रोटेशन मिला और जेड एक्सिस के अबाउट भी हमको क्या मिला है, एक रोटेशन मिला है। इस तरीके से एक जो लिंक है, एक ऑब्जेक्ट है, वो फ्री स्पेस के अंदर तीन ट्रांसलेशन कर सकता है और साथ ही साथ ये तीन रोटेशन भी कर सकता है। तो मैक्सिमम नंबर आप जो मोशन है एक, एक लिंक के पास स्पेस के अंदर, वो जो है कि छः रोटेशन, छः टोटल मोशन कर सकता है। तो ये थ्री डी स्पेस के बारे में my dear हमने स्टडी कर लिया है। इसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही झन्नाटेदार टॉपिक का डिस्कशन हमारा नेक्स्ट लेक्चर में होने वाला है। कॉपी को बिल्कुल रिवाइज करके आइएगा ताकि जो है कि आगे का क्लास हम बहुत ही जो है कि बेनिफिट, बेनिफिशियली तरीके से उसको कर पाएँ और उस पूरा आनंद ले पाए उस क्लास का। तब तक के लिए धन्यवाद।